Welcome to the session guys, my name is Shubham Suryavanshi और इस सेशन में हम Triangle Law को लेकर डिस्कशन करने वाले हैं। सो, देखो Triangle Law क्या है, थोड़ा सा एक you know first वाले चैप्टर में या फर्स्ट वाले वीडियो में जो आपने देखा है Mechanics का, वहां से थोड़ा सा Triangle Law को लेके आते हैं पहले, ठीक है। सो इन जनरल हमने देखा था कि वेक्टर्स का जब हमें एडिशन करना पड़ता है तो डायरेक्टली नहीं हो पाता, उसके लिए अलग अलग टेक्निक्स होती हैं, अलग अलग रूल्स होते हैं जो हमें फॉलो करने पड़ते हैं। उनमें से एक था हमारा Resolution of Forces. So Resolution of Forces को लेके तो अभी ऊपर के आप तीन चार वीडियोस ऑलरेडी देख चुके हैं, होप, है ना। सो, उसमें आपको काफी क्लियरिटी आ गई होगी Resolution of Forces को लेके। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम थोड़ा सा Triangle Law के बारे में बात करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज पहले समझ लो। देखो Pune University के मैंने काफी सारे क्वेश्चंस आपको ऑलरेडी करा दिए हैं प्रीवियस ईयर के, उन सब में आपने ये नोटिस किया होगा कि यार कहीं पे भी Triangle Law का यूज तो हो ही नहीं रहा था, तो इसको पढ़ना जरूरी है क्या? देखो पढ़ना जरूरी है, आप एटलीस्ट इतना पढ़ लीजिए कि Triangle Law का जो डिस्क्रिप्शन है वो होता क्या है, Triangle Law का मीनिंग क्या है, क्योंकि थ्योरेटिकल पार्ट में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है explain Triangle Law and Parallelogram Law, ठीक है, या फिर explain the different techniques using which we can add the vectors. तो ये चार आपकी टेक्निक्स होती हैं, इन चारों को एक्सप्लेन करने के लिए आपसे पूछ सकता है दो तीन मार्क्स का आके, ठीक है, है ना। तो इसलिए थोड़ा सा समझ लीजिए पहली चीज। दूसरा, Triangle Law पे बेस्ड जो न्यूमेरिकल्स होते हैं, हमने देखा है कि यार अभी तक जितने भी हमने SPPU के क्वेश्चंस किए हैं कहीं पे भी आपसे नहीं पूछा गया। बहुत रेयर चांसेस है कि उसका न्यूमेरिकल आ सकता है या फिर ऐसे बोल सकता है वो कि यार नहीं स्पेसिफाई करके कि भाई Triangle Law से सॉल्व करो, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझ लो, अगर आप सिर्फ पास होने के लिए लुकआउट कर रहे हो, ठीक है, तो आपका फंडा अलग है, है ना। आपने जितना आपने पढ़ना था आपके हिसाब से आपने Resolution of Forces में पढ़ लिया है, इसको लेके डेफिनेटली आपका क्वेश्चन आने वाला है, Resolution of Forces से वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप हंड्रेड परसेंट मार्क्स लेना चाहते हैं, आप चाहते हो कि नहीं यार मुझे Mechanics में ज्यादा नंबर आ जाए क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मुझे अपने परसेंटेज को बढ़ाना है, जीपीए को इंप्रूव करना है, ऐसे कुछ थॉट्स हैं आपके और होने भी चाहिए इनफैक्ट, तो डेफिनेटली आपको Triangle Law पढ़ना चाहिए। हालांकि बहुत रेयर केस में ऐसा होगा कि यार कोई क्वेश्चन ऐसा आएगा जो Triangle Law से ही सॉल्व हो सकता है, उसके अलावा किसी दूसरे लॉ से सॉल्व नहीं हो सकता, ठीक है। 99% क्वेश्चन हमने देखे थे Resolution of Forces solve हो जाते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें ये समझना है कि Triangle Law से ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो सॉल्व हो सकता है, या इन शॉर्ट में बोलूं तो Resolution of Forces से कौन सा सॉल्व नहीं हो पा रहा है वो समझना है मुझे, ठीक है। चलिए, तो जो Resolution of Forces से सॉल्व गारंटी नहीं हो पाएगा उसमें ही हम Triangle Law का प्रयोग करेंगे, ये चीज पहली। दूसरी, Triangle Law बेसिकली थोड़ा सा कैलकुलेशंस को इजी कर देता है, both it goes for both Triangle Law and Parallelogram Law, दोनों ही क्या करते हैं क्वेश्चन के सॉल्यूशंस को थोड़ा सा इंप्रूव कर देते हैं। हालांकि हमें कुछ फॉर्मूले याद रखने पड़ते हैं, बट डेफिनेटली इंपॉर्टेंट तो है, हेल्प मिलती है, थोड़ा थोड़ा क्वेश्चंस को इजी वे में सॉल्व करने के लिए हेल्प मिलती है, ठीक है। तो पढ़ लेते हैं, है ना, Triangle Law से समझते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, ये समझेंगे कि भाई कौन सा ऐसा क्वेश्चन क्वेश्चन है जो Resolution of Forces से नहीं हो पा रहा है बट Triangle Law से ही हो पाएगा।
या Parallelogram Law से ही हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, ठीक है, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, सो ये देखोगे आप अगर, तो इसमें आपके सामने दो फोर्सेस हैं। Let's say आपको वो फोर्सेस की वैल्यू भी गिवन है कि ये मेरा फोर्स ए है जिसकी वैल्यू 20 न्यूटन्स है और ये मेरा फोर्स बी है जिसकी वैल्यू है 30 न्यूटन्स let's say, ठीक है। अब इन दोनों के बेसिस पर अगर आपसे पूछे कि बताओ रिजल्टेंट क्या होगा इन दोनों फोर्सेस का, तो सिंपल है यार, आप रिजल्टेंट निकालना जानते हो, ये आपके कॉस और साइन कंपोनेंट में आप इसको डालोगे, फिर आर एक्स आर वाई निकाल के उनका रिजल्टेंट निकाल लोगे, ये क्वेश्चन सॉल्व करना आपको आता है, है कि नहीं। लेकिन इसमें थोड़ी सी वैरायटी और आ सकती है। क्या वैरायटी आ सकती है कि यार हमने देखा था कभी-कभी मुझे क्वेश्चन में क्या करता है वो रिजल्टेंट की वैल्यू दे देता है कि रिजल्टेंट मेरा आ रहा है let's say 40 Newtons, और रिजल्टेंट के बाद मेरे पास एक ये फोर्स है एफ ए जो एक सर्टेन एंगल बना रहा है 40 डिग्रीज का, ठीक है, और ये एक फोर्स है एफ बी जो बना रहा है 30 डिग्रीज का। बताओ इस रिजल्टेंट की हेल्प से कि एफ ए और एफ बी की वैल्यू कितनी होगी। हम इसको भी निकालना जानते हैं, हमने लास्ट के वीडियोस में इस क्वेश्चन को भी देख रखा है, वैरायटी को, कोई फर्क नहीं है, सिंपल फंडा रहता है, ठीक है। अब इन दोनों क्वेश्चन में क्या कॉमन है कि मुझे 40 डिग्री, 40 डिग्री, 30 डिग्री जो एंगल्स है ना, ये एंगल्स मुझे एक्स और वाई एक्सिस से गिवन थे। मेरा फोर्स एक्स या वाई एक्सिस से कितना एंगल बना रहा मुझे पता था। एंगल पता होने की वजह से क्या होता है, मैं उन फोर्सेस को रिजॉल्व कर पाता हूं along the X axis and the Y axis. लेकिन अगर मुझे इन एंगल्स की वैल्यू एक्स या वाई एक्सिस से पता ना हो, एग्जाम्पल के लिए आप इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन में भी अगर सिंपली आपको बोले वो कि रिजल्टेंट मेरा आ रहा है यहाँ पे 40 न्यूटन का, ठीक है, मुझे बताइए what will be the value of F A and F B using the given data. तो यहाँ प्रॉब्लम क्या है कि 80 डिग्री का एंगल गिवन तो है, बट वो कहाँ से गिवन है, रिजल्टेंट से गिवन है। तो मेरा एफ बी मेरे वाई एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है मुझे नहीं पता, वैसे ही मेरा एफ ए मेरे एक्स एक्सिस से वाई एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है मुझे नहीं पता। तो एंगल्स गिवन है बट वो रिजल्टेंट से गिवन है। इस केस में आप इस फोर्स को, आप इस फोर्स को रिजॉल्व नहीं कर पाएँगे, क्योंकि रिजॉल्व आप तभी कर पाते हैं जब कहाँ से एंगल गिवन होता है मुझे एक्स एक्सिस से। ये थीटा होता है तभी तो cos component F cos theta बनेगा और sine component F sine theta बनेगा, लेकिन ये थीटा तो मुझे पता ही नहीं है। तो इस केस में आप फोर्सेस को रिजॉल्व नहीं कर सकते। तो ऐसे केसेस जहाँ पे फोर्स को रिजॉल्व नहीं कर पाओगे, वहीं पे आपको थॉट पे आना चाहिए कि यार ये Triangle Law से या Parallelogram Law से ही सॉल्व होगा। आप इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे तो उसने एक्सेस भी बना के नहीं दिया, डायरेक्टली दे दिया कि यार एफ ए है और एफ बी है, ये 30 बना रहा है, ये 70 बना रहा है, बताओ एफ ए और एफ बी की वैल्यू कितनी होगी अगर इनका रिजल्टेंट 20 न्यूटन आ रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन जहाँ पे अगेन आपके पास एक्सेस नहीं है तो आपको फोर्सेस रिजॉल्व नहीं कर पाओगे। कुछ लोगों का ये थॉट होता है कि हम इमेजिनरी एक्सेस को एज्यूम कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे। देखो यार कॉम्प्लिकेशन अगर इमेजिनरी एक्सेस को लेके करना ही है तो उससे बेटर ये है कि Triangle Law सीख लो, है कि नहीं, थोड़ा ईजी भी पड़ेगा, जल्दी भी हो जाएगा। ओके, तो फंडा ये रहा हमारा क्लियर कि अगर मैं अपने फोर्सेस को रिजॉल्व नहीं कर पा रहा हूं तो ही मैं Triangle Law या पैरेललोग्राम को लेके लुकआउट करूंगा, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस देख लेते हैं किस टाइप से पूछे जाते हैं इनके। ओके, हम्म वैसे दो इंपॉर्टेंट चीजें और हैं कि Triangle Law के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हमें SINE RULE पता होना चाहिए और COSINE RULE पता होना चाहिए। तो अगर आप लोगों ने फर्स्ट चैप्टर में देखा था तो उसे फटाफट जाकर रिवाइज कर लो, या नोट्स बनाए तो वहाँ देख लो। जस्ट फॉर द बेनिफिट मैं एक बार SINE RULE और COSINE RULE भी करा देता हूँ आपको, ठीक है। तो चलिए दोनों रूल्स देख लेते हैं पहले। चलिए SINE RULE देख लेते हैं। देखो SINE RULE में क्या है, बड़ा सिंपल सी चीज है यहाँ पे, आप समझे उसको। आपके पास अगर ए बी सी एक ट्रायंगल है, उसके एंगल्स मुझे 50, 60, 70 गिवन है, कोई भी एंगल्स गिवन हो सकते हैं, ठीक है। तो SINE RULE क्या बोलता है कि यार मान लो मुझे एक साइड गिवन है ए बी जिसका लेंथ है 15 मीटर्स, ठीक है। तो इसकी हेल्प से ना मैं क्या कर सकता हूँ, ए सी और बी सी की वैल्यू निकाल सकता हूँ। किस तरीके से देखो, उसका ये कहना है कि आपका एंगल कितना है 50 डिग्रीज का ना, इसके सामने साइड कौन सा है बी सी। तो मैं एक रेशियो लिख सकता हूं कि B C divided by B C के सामने एंगल कौन सा है 50, तो आप लिखोगे B C divided by sine of 50 degrees, that will be equal to, और कौन सा एंगल है 60, 60 के सामने कौन है AC, so this is AC divided by sine of 60 degrees which is further equal to कौन सा वजह 70 के सामने कौन है AB, so this is equal to AB divided by sine of 70 degrees, ठीक है। होता क्या है, अगर आपको एक साइड की लेंथ पता है तो आप बाकी साइड की लेंथ निकाल सकते हो। एग्जाम्पल के लिए अगर आपको ये 15 देके उसने पूछा कि बताओ एसी की लेंथ कितनी होगी, तो मुझे पता है एबी की वैल्यू कितनी है 15 है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, एबी की वैल्यू 15 है तो 15 अपॉन साइन ऑफ 70 है ना, इज इक्वल टू एसी अगर मुझे निकालना तो ये रिलेशन यूज कर लेंगे, this will be AC divided by sine of 60 degrees, ठीक है। आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, एसी का वैल्यू मिल जाएगा। सिंपली अगर आपको पूछता कि यार बीसी की वैल्यू बताओ तो आप इन दोनों को आपस में इक्वेट कर देते हैं, है ना। तो SINE RULE बेसिकली क्या करता है, मुझे दूसरे जो साइड्स रिमेनिंग है उनकी लेंथ फिगर आउट करने में हेल्प करता है, या फिर कभी-कभी दो एंगल्स गिवन हो, तीसरा एंगल मिसिंग हो और मुझे साइड्स गिवन हो तो उसको निकालने में हेल्प करता है। तो एक ट्रायंगल के डायमेंशंस को निकालने में हेल्प करता है SINE RULE, ठीक है। तो जब आप Triangle Law लगाएँगे तो ऑब्वियसली आपका ट्रायंगल बनेगा पिक्चर में, तो ट्रायंगल में जो मिसिंग इंफॉर्मेशन होगी उसको निकालने के लिए हम किसको यूज करेंगे, SINE RULE को यूज करेंगे। समझ पाए आपको? आप ये सिर्फ साइड की लेंथ तक सीमित नहीं है। अगर क्वेश्चन में 15 मीटर की जगह पे उसने बोला कि मान लीजिए कि यहाँ पे इस डायरेक्शन में आपका 15 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो on the basis of the given information बताइए इस डायरेक्शन में यहाँ पे और यहाँ पे कितने न्यूटन का फोर्स लगेगा। तो सब कुछ सेम अप्लाई करना है आपको, 15 के आगे 15 ही रखना है, जो वैल्यू एसी की आई है उतने न्यूटन का फोर्स लग रहा होगा। रही बात डायरेक्शन की तो पहले से क्लियर होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन जब करेंगे तो और आइडिया मिलेगा आपको। तो SINE RULE हमें इस तरीके से अप्लाई करना है, आसानी से निकल जाएगा। COSINE RULE क्या बोलता है, COSINE RULE में सिंपल है कि मुझे कॉस का एक फॉर्मूला गिवन रहता है। देख लीजिए क्या, मान लीजिए मुझे अल्फा एंगल की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, और मुझे गिवन है कि यार ये है मेरा 15 मीटर्स का, या चलो फोर्सेस की बात कर लेते हैं, 15 न्यूटन का फोर्स लग रहा है इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा लग रहा है 20 न्यूटन का फोर्स या 25 न्यूटन का फोर्स, ठीक है। डायरेक्शंस आप चलो ये ले लो, ये ले लो, और फाइनल रिजल्टेंट आपका यहाँ पे ये ले लो, इस तरीके से। डिपेंड्स आप किस तरीके से, अ, बना रहे हैं उसको, ओके।
अब देखो, अगर मैं अल्फा निकालना चाहूँ तो सिंपली आप बोल सकते हो कॉस ऑफ अल्फा का फॉर्मूला क्या होगा, अल्फा के पास वाले जो दोनों हैं ना उनको ऐड कर दीजिए स्क्वायर करके। तो पास में कौन से साइड्स हैं, ए बी और A C. So this is given by A B square plus A C square minus सामने वाला, ठीक है, हमारा B C square divided by twice of जो दोनों हैं आपके पास पास वाले ए बी इंटू ए सी, ठीक है। समझ में आया? फॉर्मूला याद करना बड़ा ही सिंपल है इसका, सा-, पास वाले का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर माइनस दूर वाले, दूर वाले का square divided by two into दोनों पास वाले, ठीक है। इससे क्या होगा, अगर आपको साइड्स की वैल्यू गिवन है तो अल्फा निकल जाएगा, हो सकता है अल्फा की वैल्यू गिवन है, इनमें से तीनों में से कोई दो साइड्स गिवन है तो तीसरा साइड निकल जाएगा हमारा, है ना। समझ पा रहे हो? अगर अल्फा गिवन है, ए बी गिवन है और ए सी गिवन है तो हम बी सी निकाल सकते हैं। तो बस अल्टीमेटली ट्राइंगल के कुछ डायमेंशंस गिवन है और कुछ निकालने हैं तो हम उसके लिए साइन या COSINE RULE यूज कर सकते हैं। समझ में आया? ठीक है। मान लीजिए अगर आपको बीटा की वैल्यू निकालनी है तो क्या करेंगे, सिंपली बीटा के पास पास कौन कौन से हैं, बीटा के पास पास है मेरा ए बी और बी सी, है ना। सो मैं सिंपली लिखूँगा इसको A B square plus B C square minus, दूर कौन है बीटा के, ए सी स्क्वायर, है ना, डिवाइडेड बाय टू इंटू मेरे पास वाले लोग A B into B C, ठीक है। तो सिंपल तरीका है आपका, कॉस अल्फा कॉस बीटा का फॉर्मूला आपके सामने है, वैल्यूज पुट अप करके आप अल्फा या बीटा या गामा की वैल्यूज निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका बेसिक SINE RULE, ये था बेसिक COSINE RULE। काम क्या आने वाला है, जब Triangle Law में हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के लिए हमें ट्राइंगल के डायमेंशंस लगेंगे, उसको निकालने के काम आएगा, ठीक है। ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है ये, ध्यान दीजिएगा इसे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा देख लेते हैं, सिंपल क्वेश्चन है। देखिए चलो यहाँ पे देखो, सो Triangle Law का बेसिक, uh, डेफिनेशन क्या होता है देख लेते हैं। सो, उसने बोला कि यार if two triangles are represented in magnitude and direction by two sides of a triangle taken in order, एक सर्टेन ऑर्डर में होने चाहिए दोनों sides, their resultant is represented in magnitude and direction by the third side of the triangle drawn from starting point of the first vector to the end point of the second vector. ठीक है, सिंपल भाषा में समझते हैं कि मान लीजिए कि यार एक वेक्टर है मेरा कुछ इस तरीके से, ठीक है, एक फोर्स है 20 न्यूटन का लग रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक है, और एक दूसरा फोर्स है वो क्या कहाँ लग रहा है, इस पहले वेक्टर के एंड पॉइंट से लग रहा है, ठीक है, या कहना चाहिए कि यार जो दूसरा वाला वेक्टर है उसका starting point should be the end point of the first vector. अगर इस तरीके से इस पर्टिकुलर, उसने बोला ना एक ऑर्डर में होने चाहिए, अगर इस ऑर्डर में मेरे दो साइड्स हैं या दो वेक्टर्स हैं तो मेरा जो इन वेक्टर्स का रिजल्टेंट होगा it will be nothing but the third side of this particular triangle which is being formed. तो उसका क्या कहना है कि यार एक फोर्स वेक्टर ऐसा है, दूसरा ऐसा है, दूसरा इस तरीके से है कि दूसरा कहाँ ऐड कर रहा है, पहले वाले के एंड पॉइंट पे ऐड कर रहा है। तो उस केस में अगर मैं इनका तीसरा साइड बना दूँ इस ट्राइंगल को पूरा कंप्लीट करने के लिए, तो जो ये तीसरा साइड बनेगा that will be the resultant, actual resultant. इसका मैग्नीट्यूड जितना आएगा और इसका जो डायरेक्शन रहेगा that will be the actual magnitude and direction of the resultant of these two vectors.
तो अगर बताओ मुझे, मेरे केस में ऐसा बन गया कि एक फोर्स मेरा यहाँ पर ऐड कर रहा है, ठीक है, ओके, चलो यहाँ लिखते हैं, एक फोर्स मेरा यहाँ पर ऐड कर रहा है और दूसरा फोर्स मेरा यहाँ पर ऐड कर रहा है, लेट्स से, ठीक है, कितना एंगल बना रहा है, मान लीजिए कि ये वाला फोर्स एंगल बना रहा है मेरा थर्टी डिग्रीज का, ठीक है। तो यार ऐसे केस में मुझे क्या करना चाहिए, ऐसे केस में मुझे सिंपली इस पर्टिकुलर कोर्स को उठाना पड़ेगा, है ना। इस वेक्टर को मैं उठाऊँगा और उसे उठा के कहाँ रख दूँगा, पहले वाले के एंड पॉइंट पे, ताकि मैं अपनी मनमानी कर सकूँ, समझ गए। तो चलिए इस केस में हमने क्या किया, क्योंकि मेरा पहला वाला वेक्टर थोड़ा दूर था, मैंने उसे उठा के पहले वाले वेक्टर के एंड पॉइंट पर रख दिया, दूसरा वेक्टर थोड़ा दूर था, उससे पहले वाले वेक्टर के एंड पॉइंट पर रख दिया। तो अब मैं क्या करूँगा, इस ट्रायंगल को पूरा करूँगा। जैसे ही मैं इसको पूरा करूँगा तो यहाँ पे जो रिजल्टेंट बनेगा, this will be the resultant of these two vectors. तो अगर दोनों एक्चुअल मेरे इस ऑर्डर में है तो ठीक है, नहीं है दूर दूर है, दूर दूर तक हम क्या करेंगे, उसको उठा के हम इसके एंड पॉइंट पर रख देंगे, ठीक है। सिनेरियोस मेरे पास ऐसे भी आ सकते हैं कि मेरे जो दो वेक्टर्स हैं वो एक ही पॉइंट से निकल रहे हों, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए एक वेक्टर यहाँ पर है और दूसरा वेक्टर यहाँ पर है। तो अब हम क्या करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सेम रूल फॉलो करेंगे। हम क्या चाहते थे कि जहाँ पे पहले वाले का एंड पॉइंट हो दूसरा वेक्टर वहाँ से शुरू हो, या दूसरा वेक्टर तो कहीं और से शुरू हो रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक काम करिए, इस दूसरे वाले वेक्टर को उठा लीजिए, ठीक है, उठ ही नहीं रहे तो हाँ, इस जस्ट अ सेकेंड, इस दूसरे वाले वेक्टर को हम कैसे उठाएँ, इस तरीके से उठाते हैं। चलो इस दूसरे वाले वेक्टर को उठा लीजिए और कहाँ रखिए इसको, पहले वाले वेक्टर के एंड पॉइंट पे रख दीजिए, ओके। उसको रखने के बाद सिंपली हमें क्या करना है, इस ट्राइंगल को कंप्लीट करना है। कैसे कंप्लीट होगा ट्राइंगल, यहाँ से शुरू होगा थर्ड साइड, यहाँ पे एंड होगा। तो ये जो रिजल्टेंट आएगा ना आर का value, that will be the actual resultant of these two vectors, और ये डायरेक्शन भी आर की यही रहने वाली है, ठीक है। बेसिक मीनिंग समझ में आ गया Triangle Law का। क्वेश्चंस जब हम करना शुरू करेंगे तो और आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना है कि अगर मेरे पास इस ऑर्डर में फोर्सेस हैं तो थर्ड साइड बना दो, इस ऑर्डर में फोर्सेस नहीं है, दूर दूर है फोर्सेस, तो उनको इस ऑर्डर में लेके आ जाओ, है ना। जैसे यहाँ पर आपके दोनों फोर्सेस यहाँ से निकल रहे थे, मैंने उठा के उसको यहाँ पे शिफ्ट कर दिया, ठीक है। बस शिफ्ट करने के टाइम पे एंगल्स का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, एंगल्स का कैसे ध्यान रखना है क्वेश्चंस पे देखते हैं, चलिए फटाफट, ठीक है, है ना। सबसे पहला क्वेश्चन शुरुआत करते हैं। चलो let's have a look at the very first question that we can solve using the triangle law, okay. तो यहाँ देखिए, इधर इसने लिखा है find the magnitude and the resultant, है ना, magnitude of the resultant and also find the angle made by the resultant with the force vector F A. तो मुझे क्या करना है, मुझे इन दोनों फोर्सेस का रिजल्टेंट निकालना है और फिर रिजल्टेंट मेरा एफ ए से कितना एंगल बना रहा है वो बताना है। सिंपल है। देखो यहाँ पर आप एक साइड के बने, दूसरा साइड लकीली हमारा इसके एंड पॉइंट से शुरू हो रहा है, है कि नहीं। तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, अगर मुझे थर्ड साइड बनाना है तो मैं फर्स्ट वाले के स्टार्टिंग से शुरू करूँगा और फर्स्ट वाले के एंड पॉइंट पे खत्म कर दूँगा। So this will be my third side and this will be the resultant. इसका मैग्नीट्यूड हमें निकालना है। अब निकाले कैसे, देखो हमने स्टार्टिंग से पढ़ा था कि जब भी हम Triangle Law लगाएंगे तो दो रूल्स हैं जो हमें इंपॉर्टेंटली याद रखने हैं, sine rule and cosine rule, ठीक है। तो COSINE RULE या SINE RULE की हेल्प से हम जो मिसिंग इन्फॉर्मेशन है निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, ये आपका 30 डिग्रीज का एंगल है, तो ऑब्वियसली बात है बचा हुआ एंगल कितने का हो जाएगा बताओ, टोटल 180 होना चाहिए तो बचा हुआ हो जाएगा आपका 150 डिग्रीज का, ठीक है। इतना इंफॉर्मेशन मिलने के बाद आप अगर कॉस रूल लगाते हो यहाँ पर, है ना, तो अगर ये इसको मैं अल्फा बोलूं तो हमारा कॉस ऑफ अल्फा क्या होता था याद है बताओ, जो पास वाले उनका स्क्वायर करना, तो पास वाले कौन से मेरे F A square plus F B square minus जो दूर वाला है उसका स्क्वायर माइनस करना, डिवाइडेड बाय टू इंटू दोनों पास वाले, है ना। आई होप आपने नोट्स बनाए होंगे, ठीक है। तो फॉर्मूला लास्ट थोड़ा सा रिवाइंड करके देख लो इफ यू वांट, है ना। सो कॉस ऑफ अल्फा, अगर मैं इसको अल्फा बोल रहा हूं तो कॉस ऑफ अल्फा क्या होता है, पास वालों का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर माइनस दूर वाले, दूर वाले का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू इंटू पास वाला और पास वाला मल्टीप्लाई करेंगे। तो अल्फा मुझे पता है 150 डिग्रीज गिवन है, तो कॉस ऑफ 150 डिग्रीज, ठीक है, will be equal to F A की वैल्यू कितनी, 20, सो दिस विल बी 20 का स्क्वायर प्लस 30 का square minus R square divided by twice of 20 into 30, है ना। इसको सॉल्व करोगे आप तो क्या निकल जाएगा, रिजल्टेंट निकल जाएगा, ठीक है, है ना। सो कॉस ऑफ 150 डिग्रीज कहाँ सॉल्व करें, इसको यहीं सॉल्व कर लेते हैं, ऊपर सॉल्व कर लेते हैं, चलिए। Therefore my cos of 150 degrees, इसको वैल्यूज में पुट अप करते हैं। So 150 is nothing but, okay, this is negative minus 0.866, negative आता है, नेगेटिव पुट अप कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आंसर ओवरऑल आएगा आपका positive minus 0.866 is equal to 20 का स्क्वायर प्लस 30 का square is nothing but 400 plus 900, direct value लिखते हैं इसकी 1300, है ना, minus R square divided by this is two two four three twelve hundred, ठीक है। सो आप इसे मल्टीप्लाई करके फाइनली आंसर बता सकते हैं, twelve hundred and two point eight six six is one zero three nine point two. So minus one zero three nine point two is equal to 1300 minus r square. तो r square को इधर लेके आओगे, r square is equal to कितना, this plus this, है ना, plus 1300, 2339.2. So this is 2339.2. Therefore, the value of r will be under root of this thing. Okay. So let's take the under root 2339.2, 48.36. This is coming out to be 48.36 Newton. Um, कैलसी यूज कर सकते हो आप ये सब चीजें निकालने के लिए, ठीक है। चलिए, सो वैल्यू हमें आ चुकी है रिजल्टेंट की, कितनी आ रही है, 48.36 न्यूटन। तो आप सिंपली यहाँ पे मेंशन कर सकते हो this will be equal to 48.36।
अब रिजल्टेंट का हमने मैग्नीट्यूड तो निकाल लिया है, हमें क्या निकालना है और एक चीज यहाँ पे देखो, एंगल निकालना है कि what angle is this resultant making with the F A vector. तो एज्यूम कर लेते हैं कि ये कितना एंगल बना रहा है, थीटा एंगल बना रहा है यहाँ से। अब हम क्या करेंगे, अब हम SINE RULE लगा लेंगे, है ना। SINE RULE कैसे लगाते हैं, देखिए SINE RULE में सिंपल होता है कि जो भी मेरा एंगल है उसके सामने वाले साइड का रेशियो करते हैं। तो एंगल 150 है, साइड are है, तो आप as per the SINE RULE क्या लिख सकते हैं कि R when divided by sine of 150 degrees, ठीक है। This will be equal to, यहाँ पे कौन है, एफ बी, तो एफ बी मुझे ऑलरेडी वैल्यू गिवन है 30 न्यूटन की, तो 30 divided by sine of theta आ जाएगा, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन काफी है आपके लिए थीटा की वैल्यू निकालने को, है ना। चाहो तो और एक स्टेप लिख लो, जो बचा कौन है, एफ ए, एफ ए के सामने कौन है नहीं पता एंगल कितना है, अल्फा बीटा कुछ भी मान सकते हो। अगर मान लो इसको आप बीटा एंगल बोल रहे हो तो आप यहाँ लिख सकते थे कितना, 20 divided by sine of beta. हालाँकि इसकी जरूरत नहीं है, इतनी इन्फॉर्मेशन से मेरा थीटा निकल जाएगा। रिजल्टेंट की वैल्यू हमें पता है, है ना, 48.36 डिवाइडेड बाय साइन ऑफ 150। सो 150 कितना आ रहा है हमें, 0.5, ठीक है। This is coming out to be 0.5 is equal to 30 divided by sine of theta, है ना। तो चलिए आपके लिए फाइनल आंसर मैं लिखूं क्या, यहाँ पे एक स्टेप और लिख देते हैं, sin theta is equal to कितना, so this is 30 into 0.5 is 15, 15 divided by 48.36, 15 divided by 48.36, 0.31, 0.31, okay, थोड़ा ठीक से लिखते हैं। Therefore, the value of theta will be equal to sine inverse of 0.31, 18.05 degrees. So finally मेरे पास मैग्नीट्यूड भी आ चुका है और थीटा एंगल भी आ चुका है, कितना बन रहा है, ठीक है। तो जैसे हमने देखा Triangle Law की जब हम बात करते हैं तो SINE RULE और COSINE RULE बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, because मुझे यहाँ दिख रहा था एक एंगल की वैल्यू गिवन थी 150, दोनों एंगल मिसिंग थे, तो बेस्ट क्या था यार, कॉस क्या करता है, इन सबको रिलेट कर देता है। तो दो साइड्स गिवन थे, ये साइड की वैल्यू हम निकाल सकते थे using the cos rule, cosine rule, ठीक है। COSINE RULE लगाया, आर वैल्यू निकाला, जैसे आर वैल्यू निकल गया तीन साइड्स मिल चुके हैं। अब हम SINE RULE लगा के क्या कर सकते थे, एंगल की वैल्यू निकाल सकते थे। सिंपल चीज है, ठीक है। एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं फटाफट, आपका प्रैक्टिस हो जाएगा गाइस, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए सेम कैटेगरी का और एक क्वेश्चन देख लेते हैं। सो, आपको अगेन इसमें रिजल्टेंट फिगर आउट करना है और एंगल बताना है कि कितना बना रहा है एफ ए से रिजल्टेंट, ठीक है। देखो आपके थॉट सबसे पहले ये आ रहे होंगे कि यार हम इसे तो ऑब्वियसली रिजॉल्व करके सॉल्व कर सकते हैं, तो हम Triangle Rule क्यों लगा रहे हैं, है ना। पिछले वाले क्वेश्चन में भी हमने रूल क्यों लगाया, रिजॉल्व करके सॉल्व कर लेते। देखो मैं आपको सिर्फ थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन में Triangle Rule की प्रैक्टिस करा रहा हूँ। इसके बाद जब हम अगले क्वेश्चन में जाएँगे, ठीक है, उसमें आपको डायरेक्टली एंगल्स गिवन नहीं होंगे या फिर आपको चीजें ऐसी गिवन होंगी कि जिसको आप रिजॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है, है ना। तो उस केस के लिए बस थोड़ा सा हम थोड़ा Triangle Rule से फेमिलियर हो रहे हैं थोड़े सिंपल क्वेश्चंस करके, उसके बाद हम जाएँगे आगे, है ना। तो चलिए फटाफट से क्या करते हैं, हम स्टार्टिंग से लेके एंड तक अपनी थर्ड साइड बना लेते हैं, that will be the resultant. इसका मुझे मैग्नीट्यूड निकालना है, ठीक है। अगर ये एंगल 60 डिग्री है तो ऑब्वियस सी बात है कि ये वाला जो बचा हुआ एंगल होगा वो कितना हो जाएगा, टोटल 180 होता है, this will be 120 degrees, okay.
Now using the cosine rule हम क्या कर सकते हैं, आर के वैल्यू निकाल सकते हैं, बिकॉज मुझे एंगल पता है, ये दोनों साइड्स पता है। तो आप सिंपली क्या लिख सकते हो, cos of 120 degrees is equal to इन दोनों का स्क्वायर, पास वाले जो हैं, पास वाले का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर माइनस दूर वाले का square divided by two into दोनों पास वाले। ठीक है, जो लोग ऑलरेडी थोड़े से प्रो हो चुके हैं इस चीज में, आप थोड़ा 1.25x में चला के आगे बढ़ सकते हो। मैं बस थोड़ी प्रैक्टिस करवा रहा हूँ यहाँ पे आपकी। ठीक है, चलो वैल्यूज पुट अप कर देते हैं। कॉस ऑफ 120 कितना होता है, so this is equal to minus zero point five, तो minus zero point five is equal to F A का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका 900, ठीक है, प्लस एफ बी का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका 400, ठीक है, minus R square divided by two into F A thirty into twenty कितना होगा 600। ठीक है, ऑलमोस्ट सिमिलर आंसर मिलेगा हमें पुराने वाले की तरह लगभग, है ना, बिकॉज बस थोड़ा एंगल चेंज हो रहा है और कुछ नहीं है। देयरफॉर आप यहाँ से लिख सकते हैं, ये ऊपर मल्टीप्लाई होगा 1200 इंटू जीरो पॉइंट फाइव, छह सौ बचेगा। ठीक है, तो आंसर कितना होगा, ये minus zero point five into this will be minus six hundred is equal to nine plus four कितना होगा thirteen hundred minus R square. ठीक है, देयरफॉर आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, thirteen hundred plus six hundred which is six seven eight nine nineteen hundred. So the value of r is equal to under root of 1900. This is 43.58. Okay, तो रिजल्टेंट वैल्यू हमारी कितनी आ रही है, simple, it is coming out to be 43.58 newtons guys. ठीक है, तो रिजल्टेंट हमारा आ चुका है यहाँ पर, है ना। अब मुझे क्या चाहिए, सिर्फ और सिर्फ एंगल चाहिए कि यार कितना एंगल बना रहा है, तो हम इस एंगल को कितना मान लेंगे, थीटा, सिंपली। अब हम SINE RULE लगा देते हैं, तो आर के सामने कौन है, 120 डिग्रीज का एंगल, तो आप लिख पाओगे इसे as per the sine rule, R divided by sine of 120 degrees is equal to, सामने है एफ पी के सामने थीटा, तो F P divided by sine theta, है ना। और ये लिखना है तो लिख लो, अदरवाइज इससे तो आंसर निकल जाएगा आपका, बिकॉज रिजल्टेंट की वैल्यू पता है हमें 43.58 divided by sine of 120. What is sine of 120? It is 0.866 is equal to FB की वैल्यू पता है divided by sine of theta, है ना। Therefore the value of sin theta will be equal to how much? ये मल्टीप्लाई होंगे 20 into 0.866 is इतना, और this is further divided by 43.58, 0.397, 0.397. Therefore, the value of the angle theta is equal to sine inverse of 0.397, 0.397, which is 23.39 degrees. So 23.39 degrees. Answer हमारा फाइनली आ चुका है। रिजल्टेंट आ गया था आसानी से, थीटा की वैल्यू पुट अप किया हमने, आंसर निकल आया हमारा। ठीक है, सो SINE RULE और COSINE RULE से थोड़ा सा फेमिलियर आप ऑलरेडी हो गए होंगे, क्योंकि अब आप फेमिलियर हो चुके हो, अब एक्चुअल क्वेश्चन जो आ सकता है उसकी तरफ चलते हैं। ठीक है, चलिए let's have a look at this particular question. Same question है आपका पिछले वाले की तरह, बस एक छोटा सा डिफरेंस है कि आपका इनिशियली सेम पॉइंट से दोनों फोर्स वेक्टर निकल रहे हैं। Triangle Law के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, आपको सिंपली ये वाला जो फोर्स वेक्टर है ना, इसको उठा के कहाँ रखना पड़ेगा, पहले वाले वेक्टर के एंड पॉइंट पर रखना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या करते हैं, चलिए इस वाले फोर्स वेक्टर को उठाते हैं और उठा के रखते हैं हम इसको यहाँ वाले के एंड पॉइंट पे। जैसे ही हम एंड पॉइंट पे रख देंगे, फिर हम इसके आगे क्या कर सकते हैं, ट्राइंगल का कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, है ना। तो आपको एंगल्स तो आसानी से दिख ही रहे हैं। ठीक है, चलिए एक काम करते हैं, पहले रिजल्टेंट हमारा बना लेते हैं। यहाँ से स्टार्ट होगा और पहले वाले सेकंड वाले के एंड पॉइंट पर रिजल्टेंट हमारा खत्म होगा, है ना। This will be the resultant R vector. ठीक है, ये वाला एंगल हमारे पास कितना आ रहा है, देखिए 70 डिग्रीज का ये एंगल है। ठीक है, तो सिंपली हम बोल सकते हैं कि 180 माइनस 70 करेंगे तो 110 डिग्री का ये वाला एंगल बन जाएगा। फोर्स वेक्टर पता है एफ ए ट्वेंटी है, एफ बी फोर्टी है, तो सिंपली अगली स्टेप क्या होनी चाहिए, कॉस रूल लगा दीजिए, है ना। तो as per the cosine rule, sorry, 110 degrees is simply equal to F A square plus F B square, है ना। तो मैं स्टेप्स थोड़ी सी स्किप कर रहा हूँ। सिंपल पास वाले का दोनों का स्क्वायर माइनस दूर वाले का square divided by two into twenty four two eight hundred. ठीक है, कॉस ऑफ 110 की वैल्यू बस देख लेते हैं फटाफट। 110 इज माइनस जीरो पॉइंट थ्री फोर, तो minus zero point three four is equal to twenty square is four hundred plus four four sixteen hundred minus R square divided by two eight sixteen hundred. ठीक है, इसको ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, into sixteen hundred, so minus five forty seven point two three. यहाँ लिख लेते हैं, चलिए minus five forty seven point two three, है ना, is equal to sixteen plus four is two thousand, है ना, माइनस आर स्क्वायर। देयरफॉर आपके आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, two thousand plus this, two five four seven, this is equal to two five four seven point two three. ठीक है, therefore the value of resultant is equal to कितना आएगा, under root of two five four seven point two three, which is 50.47 newtons. So the value of the resultant R is coming out to be 50.47 newtons. Simple and sorted है। And again अब मुझे थीटा निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, SINE RULE लगाना पड़ेगा। आप इसे थीटा बना लेंगे, है ना। तो as per the sine rule R के सामने 110 है, तो आप लिख सकते हैं R by sine of 110 degrees is equal to, इसके थीटा के सामने एफ पी है which is nothing but 40 newton, 40 by sine of theta. R की वैल्यू 50.47 है, हम इसे सब्सटीट्यूट कर देंगे यहाँ पे। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं 50.47 divided by sine of 110 which is 110.39, sorry 0.93, okay, 0.93 is equal to 40 divided by sine theta. चलिए यहाँ पे ऊपर सॉल्व कर लेते हैं। So the value of sine theta will come out to be 40 into 0.93, which is 37 point something something. Now this has to be divided by 50.47, which is 0.744. So 0.744 आपकी sin theta की वैल्यू आ रही है। Theta is equal to कितना हो जाएगा आपका, simply sin inverse of 0.744. Okay, sin inverse of 0.744, which is 48.07 degrees. 48.07 degrees. तो चलिए दोनों वैल्यूज आपके पास आ चुकी है, रिजल्टेंट भी आ गया है एंड आपके पास थीटा भी आ चुका है। ओके, सिंपल था, एक ही स्टेप बस एक्स्ट्रा करनी थी, उसको स्टार्टिंग से उठा के पहले वाले के एंड पॉइंट पे डालना था, because as per triangle law वो चीज होनी चाहिए, तभी आपका Triangle Law आगे लग सकता है। COSINE RULE लगाया, SINE RULE लगाया, आंसर निकाला, खत्म किया। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन आ सकता है, शायद दो या तीन मार्क का छोटा क्वेश्चन आ सकता है, बिकॉज कुछ नहीं है इसमें, पुटअप करके निकालना था। यही सेम क्वेश्चन आप Resolution of Forces से भी कर सकते थे, बट अगेन हमने साइन और COSINE RULE क्यों निकाला, इसलिए लगाया ताकि हम थोड़ा सा साइन और COSINE RULE से प्रैक्टिस में आ जाएँ, ताकि हम अगले क्वेश्चन में अप्लाई कर सकें। बस थोड़ी प्रैक्टिस थी और कुछ नहीं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये उस टाइप का क्वेश्चन है जो एक्चुअल में Triangle Law को लेके आपसे पूछा जा सकता है। अम, जैसे आपने देखा है कि यहाँ पर कोई भी एक्सेस गिवन नहीं है, एक्सेस गिवन नहीं है मतलब सिंपल लॉजिक है कि आप फोर्सेस को रिजॉल्व नहीं कर पाएँगे, आप इमेजिनरी एक्सेस भी अज्यूम नहीं कर सकते बिकॉज कहाँ से लोगे वो प्रॉब्लम आती है। ठीक है, और ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस करने नहीं है, सिंपल Triangle Law use करके हमें सॉल्व करना है, जैसे हमने लास्ट के क्वेश्चंस किए थे। ठीक है, तो क्या करना चाहिए, as per the Triangle Law जो मेरा एक फोर्स है उसका जो एंड पॉइंट है वहाँ पे दूसरे फोर्स को रख देना है। ओके, सो यहाँ पर एज पर द क्वेश्चन मुझे क्या करना है, देखिए एफ ए और एफ बी की वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन कह रहा है find the value of the forces F A and F B, इन दोनों की वैल्यू निकालनी है such that the resultant is of magnitude 40 newtons. And luckily figure में मुझे एंगल्स ये दोनों गिवन है। वैसे अगर किसी को Parallelogram Law अच्छे से आता होगा तो वो डायरेक्टली इसके थ्रू भी जा सकता है, बट ठीक है, यहाँ पे let's go for the Triangle Law first. ठीक है, आगे Parallelogram Law में भी हम देखेंगे चीजें। तो क्या लॉजिक बोलता है Triangle Law कि आप एक काम करिए, जो पहले वाला फोर्स है ना, एक फोर्स को उठा के उसे दूसरे वाले फोर्स के एंड पॉइंट पे रखिए। ओके, तो as per the Triangle Law हम क्या करेंगे, फटाक से इस फोर्स को उठाएँगे और उठा के हम इसे पहले वाला जो फोर्स है इस फोर्स के एंड पॉइंट पे रख देंगे। ठीक है, है ना, इस तरीके से रखेंगे और इनका जो रिजल्टेंट आएगा, ठीक है, वो हमारा यहाँ पे आ रहेगा। ओके, अब बस ये रहता है कि एंगल कितना बनेगा यहाँ पर, वो फिगर आउट करना है। तो आप अगर देखें इस तरीके, इस चीज को ध्यान से कि ऊपर की तरफ मेरा एफ बी जा रहा था, है ना, एफ बी जो था मेरा कुछ इस तरीके से था, कितना एंगल बना रहा था एफ बी मेरा, 60 डिग्रीज का एंगल बना रहा था यहाँ पे। ठीक है, वही एफ बी को उठा के मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, है ना। तो मैं अगर इस एफ बी को थोड़ा सा एक्सटेंड करने की कोशिश करूँ, ओके, सो ये जब एक्सटेंड होगा तो इस तरीके से ऊपर की तरफ जाएगा, है ना। इसे भी मैं ग्रीन वाले को भी थोड़ा सा एक्सटेंड करने की कोशिश करूँ तो ये एक्सटेंड होकर इस तरीके से जाएगा, है कि नहीं। अब ध्यान से देखिएगा कि ये जो मेरा वर्टिकल था, ये और ये आपस में पैरेलल दिख रहे हैं आपको, बिल्कुल पैरेलल होंगे क्योंकि इसी फोर्स को उठा के तो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है।
करेक्ट। तो इसी फोर्स को उठा के अगर मैंने यहाँ रखा है तो ये फोर्स यहाँ से 60 डिग्रीज बना रहा था, तो यही चीज यहाँ पर भी कितनी बनेगी, एग्जैक्टली 60 डिग्रीज का एंगल बनेगा। समझ पा रहे हैं आप इस चीज को यहाँ पे, ठीक है। एंगल यहाँ पे भी कितना बनेगा, this will be of 60 degrees. और अभी आप इतना तो समझ चुके हैं करते करते कि अगर ये एंगल 60 बनता है तो ये एंगल भी कितना बनता है, 60 डिग्रीज का ही बनता है, है ना। जब दो लाइंस आपस में से इंटरसेक्ट करती है तो ऊपर नीचे आजू बाजू के एंगल्स बराबर होते हैं, है ना। ये 40 ऑलरेडी गिवन था, थोड़ा सा हमने मेहनत की, फोर्स को उठा के रखा और ये एंगल कितना मिल गया, 60 मिल गया। बस इतना ही काम है यहाँ पे कि यार उठा के यहाँ पे रख दीजिए और एंगल को स्पेसिफिकली फिगर आउट कर लीजिए। ये 40 है, ये 60 है, टोटल हो जाएगा 100, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, 80 डिग्रीज हो जाएगी। ओके, तो देखिए यहाँ पे मेरे पास तीन एंगल्स आ चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, सिंपली SINE RULE या COSINE RULE का यूज करके जो मिसिंग इन्फॉर्मेशन है उसको निकाल लेंगे। ओके, तो क्या करें, SINE RULE यूज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एंगल है उसके रिस्पेक्टिव का साइड का लेंथ भी गिवन है, या बेसिकली फोर्स का वेक्टर गिवन है यहाँ पे, है ना। तो as per the SINE RULE हम क्या लिख सकते हैं, देखिए as per the SINE RULE we can simply write कि ये 80 डिग्रीज का एंगल, इसके सामने साइड कितना है, 40, है ना। तो 40 न्यूटन का force divided by sine of this angle, sine of 80 degrees is equal to, इधर देखो 40 डिग्रीज के सामने कौन आ रहा है मेरा, F P, so F P divided by sine of 40 degrees. इससे क्या निकल जाएगा मेरा, एफ पी निकल जाएगा। सेम चीज मैं एफ ए के साथ में अप्लाई करूंगा, this is also equal to what, मेरा 80 60 डिग्रीज के सामने कौन है, एफ ए, तो आप लिख सकते हो F A divided by sine of 60 degrees, ठीक है। As per the SINE RULE हमने लिख लिया। चलो अभी इन दोनों का यूज करके एफ पी की वैल्यू निकालते हैं। ओके, कैलकुलेटर कहाँ गया मेरा, sorry. So let's see what will be the value of F P. मैंने कैलकुलेट नहीं किया था ये वाली चीज, फटाफट आपके लिए निकाल देता हूँ। ओके, सो साइन ऑफ 40, हाँ स्टेप बाय स्टेप कर देते हैं, चलिए। So F P is equal to कितना, ये ऊपर जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, तो sine of 40 degrees into 40 divided by sine of 80 degrees, ठीक है। So the finally, finally the value of F B will be equal to how much, sine of 40 hmm, divided by sine of 80. This is it to 40, 26.10. So 26.10 Newton आपकी एफ बी की वैल्यू आ गई। सिमिलरली एफ ए आपको निकालना है तो इसको और इसको आपस में इक्वेट करा दीजिए, है ना। So 40 divided by sine of 80 degrees is equal to F A divided by sine of 60 degrees. So finally we can say the value of FA will be equal to sine of 60 degrees divided by sine of 80 degrees, है ना। मल्टीप्लिकेशन में कौन है यहाँ पे, 40, है ना। सो एक स्टेप और लगेगी और आंसर कितना आएगा देख लेते हैं। This time we have got sine 60 divided by sine of 80.
into 40, so 35.17 आ रहा है। So 35.17 newtons will be the final value of F A, है ना। तो देखो आपके पास दोनों वैल्यूज आ चुकी हैं, एफ बी की वैल्यू भी आ चुकी है, एफ ए की वैल्यू भी आ चुकी है। क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल तरीके से सॉल्व हो गया, ठीक है। तो देख सकते हैं आप कभी भी Triangle Law में उतनी डिफिकल्टी आती नहीं है, सेम साइन या COSINE RULE का यूज होकर ही क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाता है। बस एक ही चीज हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है कि जब हम इस फोर्स को उठा के यहाँ से यहाँ पर रख रहे हैं तो यहाँ पे एंगल कितना बनेगा, है ना। तो कुछ लोग शायद आप याद भी कर चुके होंगे कि यार यहाँ पे 60 बना तो यहाँ भी 60 बनना चाहिए, ऐसे ऐसे करके भी आप देख सकते हो ये पैरेलल पैरेलल वाला, ठीक है। या फिर इसको उठा के 60 रख रहे हो, ये वाला 60 है तो ऑब्वियसली ये भी 60 होना चाहिए, इसके सामने वाला वर्टिकली अपोजिट एंगल 60 हो जाएगा, है ना। जैसे चाहो समझ सकते हो, लेकिन एंगल सही निकाल लीजिएगा, ठीक है। चलो एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं फटाफट इसके, फिर आगे बढ़ेंगे अपन। चलिए let's have a look at this question. सब कुछ सेम है, सिर्फ वैल्यूज को बस थोड़ा सा चेंज किया है, ठीक है। रिजल्टेंट इस बार 60 न्यूटन का आ रहा है। I have to figure out the values of F A and F B. तो फटाफट मुझे क्या करना चाहिए, as per the Triangle Law मेरा ये जो दूसरा वाला फोर्स है ना, ठीक है, इस फोर्स को उठा के मुझे कहाँ रख देना चाहिए, पहले वाले के एंड पॉइंट पे। ओके, मैंने रख दिया, सिंपल चीज थी। देखो हमने अब ये चीज थोड़ी सी सीख ली है, है ना। तो क्या होगा हमारा, ये वाला एंगल 50 बन रहा है, तो थोड़ी सी मेहनत करके हमने देखा था ये भी 50 बन रहा है, ठीक है। तो just for the sake of writing मैं यहाँ पे बना देता हूँ। पहले ये ऊपर की तरफ जा रहा था, अब भी इसको अगर मैं एक्सटेंड करने की कोशिश करूंगा तो ये ऊपर की तरफ ही जाएगा, है ना। और ये जो ग्रीन वाला है इसको एक्सटेंड करने की कोशिश करेंगे तो ये इस तरफ ऊपर जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जितना ऊपर से 50 बन रहा था, इधर भी ऊपर से कितना बनेगा, 50 डिग्रीज का एंगल ही बनेगा, ठीक है। तो जैसे ही हमें समझ में आया कि ये वाला एंगल भी 50 डिग्रीज बन रहा है, तो एज पर वर्टिकली अपोजिट वाला थीम या फॉर्मूला या लॉ आप बोल सकते हो, ये भी 50 बनेगा। 70 प्लस 50 हो गया कितना हमारा, 120 डिग्रीज। सम एंगल्स का 180 होना चाहिए, तो बचा कितना आपका 60 डिग्रीज। ये चीज हो गई। अब फटाफट से हमें क्या करना है, SINE RULE की तरफ जाना है, है ना। तो SINE RULE अगर हम लगाएंगे तो जो इंफॉर्मेशन मिसिंग है वो चीज हमारी निकल जाएगी, है ना। तो as per the SINE RULE हम क्या बोल सकते हैं, ये मेरा साइड है, इसके सामने एंगल 60 है, तो side divided by sine of the angle. Side कितना है मेरा, 60 न्यूटन का, तो 60 newton divided by sine of 60 is equal to, देखिए एफ पी के सामने 70 है तो आप लिख सकते हैं F P divided by sine of 70 degrees which is equal to F A के सामने कौन है, 50, तो F A divided by sine of 50 degrees, ठीक है। अब बस पहले इन दोनों को ले लीजिए, फिर उन दोनों को ले लेना, है ना। तो मैं फटाफट आपके लिए लिख देता हूँ। So the final value of F B will come out to be equal to, ऊपर जाएगा ये, so this is sine of 70 degrees divided by sine of 60 degrees, इसके मल्टीप्लिकेशन में 60 आएगा, ठीक है। So let me just calculate and write the final answer for you. Sine of 70 divide, <laughs> गड़बड़ हो गया, डिवाइडेड बाय साइन ऑफ क्या है, 60 है, okay, into again 60, so this is 65.10 newtons.
एक कंपोनेंट आ गया एफ बी का, दूसरा फिर एफ ए का लगाते हैं, है ना। तो ये इसके बराबर है, तो I can simply say the value of F A will be given by, ऊपर मल्टीप्लिकेशन में जाएगा, है ना। So this time we have got sine of 50 degrees divided by sine of, लिखने में गड़बड़ हो रहा है, sine of 60 degrees into 60. So the final value of FA will come out to be equal to how much? This will be sine of 50 divided by sine of 60 equal to into 60. So 53.07 newtons. So finally आपके दोनों आंसर्स आ चुके हैं, है ना। न्यूटन में रहेगा फोर्स हमारा। ओके, सो एफ ए और एफ बी की वैल्यू हमें आसानी से मिल जा रही है यूजिंग द SINE RULE, जो फर्दर किसके थ्रू आ रहा है, Triangle Law के थ्रू बन रहा है आगे, ठीक है। देखो Triangle Law के क्वेश्चन जैसे मैंने कहा बहुत सिंपल से भी आ सकते हैं, इसलिए इसको पढ़ के चले जाओ, है ना। बहुत कम चांसेस ऐसा कुछ क्वेश्चन फंसने की, बट अगर फंसा तो फिर आपको करना आना चाहिए, ठीक है। चलिए, इससे ज्यादा कुछ कॉम्प्लिकेशन ऐसा आएगा नहीं Triangle Law को लेके, है ना। आप डेफिनेटली आगे बढ़ सकते हैं आपके Parallelogram Law की तरफ। ओके, सो चार पांच क्वेश्चन हमने देखे हैं, कुछ बेसिक वाले भी देखे जो Resolution of Forces से हो सकते थे। फिर हमने ये भी समझा कि हर क्वेश्चन Resolution of Forces से नहीं हो सकता है। कभी-कभी कुछ क्वेश्चन में मेरे जो फोर्सेस होंगे वो फोर्सेस आपको उनके जो एंगल्स हैं वो आपके एक्सिस से गिवन नहीं होंगे, या एक्सिस के बारे में कुछ डिस्कशन करेगा ही नहीं, वो डायरेक्टली दे देगा फोर्सेस को। तो उस केसेस में जहां पर मेरे फोर्सेस के एंगल्स नहीं गिवन है एक्सिस से, है ना, एक्सिस नहीं गिवन है, फोर्सेस के एंगल एक्सिस से गिवन नहीं है, उन केसेस में Triangle Law के सिवा कोई और चारा नहीं होता है। Triangle Law या Parallelogram Law के थ्रू, या बेसिकली बोलना चाहिए Resolution of Forces से नहीं कर पाएंगे, इन दोनों में से किसी एक को लगाना पड़ेगा। तो आप इस तरीके से लगा के सॉल्व कर लोगे इन क्वेश्चन को, कुछ ज्यादा डिफिकल्टी नहीं है। एक चीज और देख लो, आपके सामने क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ी सी बदल के भी आ सकती है, है ना। जैसे आपको याद है एक क्वेश्चन हमने किया था, you axis और वी एक्सिस के अलोंग फोर्सेस बताने थे हमें, है ना। तो वो क्या कर सकता है ना इस क्वेश्चन में, यहीं पे दिखाता हूं आपको लैंग्वेज किस तरीके से वो चेंज कर सकता है। देखिएगा, आपको थोड़ा सा याद भी आएगा। ओके, सो जस्ट अ सेकेंड, पहले सब चीजों को हटाते हैं। ओके, हम्म, सो आपके सामने एक्चुअल क्वेश्चन कुछ इस तरीके से लिखा हुआ था, करेक्ट है ना। तो वो क्या कर सकता है, देखिए यहाँ पर वो बोलेगा इसकी लैंग्वेज चेंज करने की कोशिश करेगा। तो चलिए मैं लैंग्वेज चेंज करता हूँ आपके लिए, ठीक है। सो लैंग्वेज कुछ इस तरीके से हो सकती है कि रिजॉल्व, uh, the resultant, uh, कितना है हमारा 60 newton. The resultant 60 newton is resolved along the given axis, find the values of the component along the given axis, ठीक है। और एक बार रुको, ध्यान से अच्छे से बताते हैं। सो, मैंने क्वेश्चन को दोबारा से चेंज करके लिख दिया है फाइनली आपके लिए। आप देख सकते हैं क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आ सकता है कि what will be the magnitude. Okay, correct, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गई क्या?
So what will be the magnitude of FA and FB if the resultant of the two forces, है ना, if the resultant 60 Newton is resolved along U and V axis, okay? So question कुछ इस तरीके से आपके सामने आ सकता है और बिल्कुल भी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। वही चीज़ है, क्या करना है मुझे एफ ए और एफ बी की वैल्यू निकालनी है, ओके? इस टाइप का कुछ क्वेश्चन एक आधा आपने पहले भी देखा था, यू और वी एक्सिस के अलॉन्ग रिजॉल्व करना पड़ रहा था, काफी मेहनत की थी हमने उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, बट उस टाइप का क्वेश्चन Triangle Law से इजीली सॉल्व हो सकता है, ठीक है। तो अभी आप Triangle Law को समझ चुके हैं, इसमें रैंडम वैल्यूज लेके आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं। I also provide a PDF जिसके थ्रू आप मल्टीपल क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर पाओगे। बट uh, जैसे कि मैंने कहा ज्यादा कुछ डिफिकल्टी है नहीं यार, एक पोजीशन से उठा के दूसरी पोजीशन पे रखना पड़ता है और क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, ठीक है, यूजिंग द साइन और द COSINE RULE, ओके। इसमें एक वैरायटी और है, अल्फा और बीटा को एंगल्स को लेके वो थोड़ा फ्रिक्वेंटली पूछ लेता है कभी कभी, है ना, तो वो क्वेश्चन भी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो चलिए वो वाला क्वेश्चन भी और देख लेते हैं एक बार। चलिए इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। जैसे कि मैंने कहा था एंगल्स को लेके कई बार इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है आपके पास कि if the resultant of the two forces shown below is 70 newtons, ये मेरा एक 50 न्यूटन का फोर्स है, ये मेरा एक 40 न्यूटन का फोर्स है, इन दोनों का जो रिजल्टेंट आ रहा है ना, ठीक है, this resultant is coming out to be of total कितना, resultant is equal to 70 newtons, ठीक है। अब इसके बेसिस पे आपसे पूछ रहा है बताओ अल्फा और बीटा की वैल्यू कितनी होगी। तो आप थोड़े से प्रो ऑलरेडी हो चुके हैं, आप जानते हैं कि यार क्योंकि मेरे पास यहाँ पे एक्सिस गिवन है ऑलरेडी, ठीक है, उसने बोल दिया ना वर्टिकली अपवर्ड्स है, ऑब्वियसली हॉरिजॉन्टल रहेगा, है ना। या फिर इस क्वेश्चन को थोड़ा सा आसान बनाने के लिए ना वो आप पे थोड़ा सा मेहरबान हो जाएगा और आपको क्या करेगा, एक्सिस भी दे देगा कि यार ये मेरा वर्टिकल एक्सिस है, ठीक है, और ये मेरा हॉरिजॉन्टल एक्सिस है। तो होता क्या है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल एक्सिस को देते से ही आप इन फोर्सेस को रिजॉल्व कर पाओगे और सॉल्व कर पाओगे, है ना। तो ये सिंपली इसका कॉस कंपोनेंट हो जाएगा 50 कॉस अल्फा, साइन हो जाएगा 50 साइन अल्फा, इसका भी 40 कॉस बीटा, 40 साइन बीटा। फिर क्योंकि उसने बोला है कि resultant is directed vertically upwards, इसका सिंपल मीनिंग आपको पता है, resultant of all the forces along the x axis will be equal to what, zero. एक इक्वेशन यहां से बनेगी। And the resultant of all the forces along the y axis, it is given vertically upwards of 70 Newton. दूसरी इक्वेशन यहां से बन जाएगी। इस टाइप के क्वेश्चंस आप ऑलरेडी कर चुके हो। फिर आप उन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करोगे, सॉल्व करने के बाद आंसर निकालोगे, आंसर में अल्फा और बीटा की वैल्यू मिल जाएगी आपको, ठीक है। लेकिन इसी टाइप के क्वेश्चन को थोड़ा आसानी से करने के लिए आप Triangle Law यूज कर सकते हैं। किस तरीके से, देखिए, तो हम एक चीज जानते हैं, Triangle Law में हम क्या करते हैं, जो पहला वाला है ना, ठीक है, इस वाले का जो एंड पॉइंट है वहां पे इस दूसरे वाले को उठा के हम रख देंगे सिंपली, ठीक है, है ना। तो ये वाला फोर्स मैंने इस तरीके से उठाया, उठा के कहाँ रख दिया, पहले वाले के एंड पॉइंट पे रख दिया, ठीक है। और रिजल्टेंट ऑब्वियसली यहाँ से स्टार्ट होकर एंड पे टच करेगा ही करेगा इसको, क्योंकि ये रूल होता है, आप भी जब डायग्राम बनाओगे तो ऐसे ही टच करते हुए बनाना, ओके। अब बात ये आ जाती है कि यार एंगल कैसे निकाले हम बीटा, ओके। तो एंगल बीटा क्या होगा, देख लो सिंपल है, ये मेरा बीटा वर्टिकल से तो एंगल बना हुआ था यहाँ पे, राइट, है ना, यहाँ वर्टिकल से ही एंगल मेरा बीटा बना हुआ था। अभी इसको क्या करो, थोड़ा सा एक्सटेंड कर दो यहाँ पे, ओके, और ग्रीन वाले को भी स्ट्रेट एक्सटेंड कर दो। तो देखो एंगल बीटा दिख जाएगा। मेरा वर्टिकल से इस तरफ बीटा बनता है, है ना, तो वर्टिकल से इस तरफ बीटा बनता है, मतलब इसकी जो वैल्यू है यहाँ पर, ओके, ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरी बीटा के बराबर। तो ये बीटा है, तो by the property of vertically opposite angle this is beta, so this should also be equal to beta. मिल गया मुझे बीटा एंगल। अभी इन तीनों का सम कितना होना चाहिए था, 180, alpha plus beta plus this thing should be equal to 180। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ, 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, है कि नहीं, जो इन दोनों का सम है अल्फा प्लस बीटा, उसको 180 से माइनस कर देंगे, तो ये एंगल की वैल्यू मिल चुकी है। अभी इतना हमने काम कर लिया। अब सिंपली हमें साइन या COSINE RULE लगा के गिवन इन्फॉर्मेशन में से वैल्यू निकाल लेनी है। अब देखो क्या क्या गिवन है मुझे, यहाँ रिजल्टेंट 70 न्यूटन, मतलब रिजल्टेंट मेरा इस तरफ ऐड कर रहा है, ठीक है, तो ये 70 न्यूटन ये चीज है मुझे पता है, लेकिन इसके सामने का एंगल नहीं पता, अल्फा बीटा भी नहीं पता, मुझे कोई भी एंगल नहीं पता है। मतलब SINE RULE लगाने जाऊँगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी ना, क्योंकि किसी भी एंगल की वैल्यू नहीं पता है। जब किसी एक आधा एंगल की वैल्यू पता होती है ना तो SINE RULE यूजफुल होता है, लेकिन यहाँ पे COSINE RULE यूजफुल हो सकता है। कैसे? क्योंकि COSINE RULE के हिसाब से देखिए मेरे पास फॉर्मूला लिखने के लिए क्या रहता है, COSINE RULE या COSINE LAW, COSINE RULE लिखते हैं, ठीक है। COSINE RULE के हिसाब से क्या होता है कि अगर मैं अल्फा लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, देखो simply my cos of alpha will be given by what, alpha के पास वालों का स्क्वायर, पास वाले का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर माइनस दूर वाले का स्क्वायर, है ना, डिवाइडेड बाय टू इंटू पास वाला पास वाला, ठीक है। तो मैं जो चाहूँ वैल्यू निकाल सकता हूँ, okay. So cos of alpha की वैल्यू क्या होगी, पास वाले का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर, है ना। सो 50 का स्क्वायर प्लस 70 का स्क्वायर माइनस दूर कौन है, 40, 40 का square divided by two into fifty into seventy. हम इस क्वेश्चन को इस रूल से, TRIANGLE LAW से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर कोसाइन का फॉर्मूला आपको याद है तो क्वेश्चन जो है वो एक लाइन में सॉल्व हो जाएगा आपका, सिर्फ फॉर्मूला लिख के। यहाँ से अल्फा की वैल्यू निकलेगी, सेम फॉर्मूला आप यूज करके बीटा की वैल्यू निकाल लोगे, है कि नहीं। बीटा की वैल्यू लिख देते हैं यहाँ पे। अगर मैं कॉस ऑफ बीटा निकालना चाहूँ तो cos of beta will be पास वाले का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर, है ना, मतलब 70 का स्क्वायर प्लस 40 का स्क्वायर माइनस दूर वाले का स्क्वायर इज 50 का square divided by two into जो दोनों पास वाले हैं उन्हें मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आप अल्फा और बीटा निकाल लोगे, अल्फा बीटा निकल गया तो फिर ये भी निकल जाएगा। इनफैक्ट निकालना भी नहीं, मुझे सिर्फ अल्फा और बीटा की वैल्यू निकालनी थी। तो देख रहे हो आप किस तरीके से एक लाइन में सिर्फ कॉस अल्फा का फॉर्मूला लिख के आंसर आ गया। तो क्या करना है आपको, सिर्फ क्वेश्चन को थोड़ा सा पहचानना है। आप इनको फोर्सेस को रिजोल्व करके भी कर सकते थे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को, प्रॉब्लम कुछ नहीं होती, बस थोड़ा लेंदी जाता। तो देखो TRIANGLE LAW से हम थोड़ा थोड़ा आप कंफर्टेबल होने लगे हैं, ठीक है। और हमें ये समझ में आ रहा है कि भाई कुछ ऐसे क्वेश्चंस जिनको हम यू नो, अ, रिजॉल्व करके सॉल्व करते थे फोर्सेस को, उसकी जगह TRIANGLE LAW लगाने से वो जल्दी निकल जाएँगे, ठीक है, है ना। तो आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे इन रूल्स की या इन लॉज की, आपको उतना ही ज्यादा कंफर्ट फील होगा, ठीक है। अगेन जैसे मैंने कहा था मैं पीडीएफ बना के दे दूँगा बहुत सारे क्वेश्चंस की वहाँ पे, ठीक है। फटाफट से एक क्वेश्चन और देख लेते हैं इसी सेम कैटेगरी का, है ना, फिर रैप अप कर देंगे सेशन को, ओके। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं।
चलिए सब कुछ सेम है, मैंने सिर्फ वैल्यूज को चेंज किया है। यहाँ पर मेरा 60 न्यूटन लग रहा है, यहाँ पे 70 न्यूटन का फोर्स लग रहा है ना। Let these be the forces F A and F B, ठीक है। और इन दोनों का रिजल्टेंट अगर 80 न्यूटन का आ रहा है आपका, ठीक है, न्यूटन है ये, ओके। अगर इनका रिजल्टेंट आपका 80 न्यूटन का आ रहा है तो उसके बेसिस पे आपको क्या फिगर आउट करना है बताइए। आपको बताना है कि अल्फा और बीटा की वैल्यू क्या होगी। तो as per the triangle rule law हम क्या करना चाहिए, ये जो पहले वाले का एंड पॉइंट है यहाँ पे इस वाले को उठा के रख दीजिए, ठीक है। तो उठा के हमने रख दिया, ओके। बस थोड़ी सी मेहनत करके मुझे अभी एंगल को फिगर आउट करना है। तो देखो क्या था हमारा, ये वाला जो बीटा का एंगल बन रहा था ना, वो वर्टिकल से बीटा बन रहा था। अभी इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे आगे की तरफ, ग्रीन वाले को भी थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे ऊपर की तरफ, ठीक है। तो हमें समझ में आएगा कि यहाँ पे वर्टिकल से बीटा, इधर भी वर्टिकल से क्या बनता है, बीटा बन जाता है, ठीक है, है ना। तो बना दो, ये वाला मेरा बीटा बना, ये वाला भी कितना बनेगा, बीटा ही बनेगा ऑब्वियसली, है ना, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। तो उसके हिसाब से ये क्या बन जाएगा हमारा 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा, ठीक है। जगह नहीं है इसलिए लिख नहीं रहा हूँ, लिख दूं क्या थोड़ा सा, 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा, बहुत ही छोटा हो जाएगा ये, ओके। मुझे सिर्फ अल्फा और बीटा निकालना था, कैसे निकाल सकता हूँ भाई, सिंपल है, COSINE RULE का इस्तेमाल कर लो, है ना, चीजें आपके लिए निकल जाएंगी। तो ये SINE RULE और COSINE RULE के फॉर्मूले प्लीज अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चंस बहुत आसान हो जाएंगे आपके। So as per the cosine rule, cos of alpha क्या होगा, पास वाले का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर, है ना। तो जो लोग प्रो हो चुके हैं वो क्वेश्चन आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। जिनको सिर्फ थोड़ा सा रिविजन करना है मेरे साथ साथ चलिए, माइनस दूर वाले का square divided by two into पास वाला इंटू दूर वाला, ठीक है, सॉरी पास वाला इंटू पास वाला दोनों, सेवेंटी इंटू एटी। वैसे अगर आप बीटा की वैल्यू निकालना चाहे तो बीटा के सामने कौन है, सेवेंटी, ये दूर है, पास पास कौन है, ये दोनों। देयरफॉर अगर आप बीटा निकालना चाहे तो कॉस ऑफ बीटा कितना होगा, पास वाले का स्क्वायर प्लस पास वाले का स्क्वायर, है ना। दिस इज एटी का स्क्वायर प्लस सिक्सटी का स्क्वायर माइनस दूर वाले का square divided by two into दोनों पास वाले, सिक्सटी इंटू एटी। चलिए लास्ट क्वेश्चन में निकाला नहीं था आपके लिए, इस क्वेश्चन में आपके लिए आंसर निकाल देते हैं। तो कॉस ऑफ अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ओके, स्क्वायर है यहाँ पे, गड़बड़ हो गई थी, है ना। चलिए निकाल देते हैं आपके लिए calculation, just a second, I will write the answer for you. Hmm, so मैंने कैलकुलेशंस कर लिए हैं। अल्फा इज इक्वल टू कितना आ रहा है, देखो cos alpha is equal to point six six seven आएगा, alpha is equal to forty six point six, zero, six zero six है, ठीक है। सो सिक्स जीरो सिक्स डिग्रीज। यहाँ पे भी cos beta is equal to इतना आ रहा है, बीटा का कैलकुलेशन बाकी रह गया था, तो beta is equal to cos inverse of इतना, so cos inverse of point five three one, okay, fifty seven point nine two degree, sorry nine two degrees, nine ठीक से नहीं बना, हम्म, सो अल्फा और बीटा की वैल्यू यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए आपके निकाल के दे दी गई है, है ना। सो निकालना देखो कितना आसान था, वैल्यूज पुटअप करके आ जाता है। नहीं तो आप जनरली क्या करते हैं, फोर्सेस को रिजॉल्व करते, दो इक्वेशन बनाते, उनको लेके सॉल्व करते, बहुत लेंदी चला जाता, ठीक है, है ना। इसलिए कई कई जगहों पे आपके Triangle लॉज जो है वो थोड़े से यूजफुल हो जाते हैं। सो ओवरऑल हमने Triangle Law के बारे में ये चीज सीखी है कि यार मैक्सिमम क्वेश्चंस में तो नहीं लगने वाला, रेजोल्यूशन करके हो जाएगा। बट अगर आप इन रूल्स को थोड़ा सा सीख लोगे तो कई कई केसेस जहां पे रिजॉल्व करने में, इक्वेशन बना के बढ़ाने में दिक्कत होती है, वहां पे आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। एक दो टाइप के क्वेश्चन है जहां पे ज्यादा यूजफुल होता है Triangle Law, ठीक है। और वही दो तीन क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पे करा दिए हैं, इनके अलावा एज सच कहीं पे ज्यादा यूजफुल नहीं होगा Triangle Law आपका, ठीक है। तो इन दोनों दो, दो तीन क्वेश्चंस को दिमाग में रख लीजिएगा कि यार ऐसा कुछ आया तो हम Triangle Law लगा के कर लेंगे, वरना in general Resolution of Forces तो चल ही रहा है हमारा, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ जाओ आपके दूसरे लॉ की तरफ। लास्ट लॉ है Parallelogram Law, ठीक है, उसे भी देख लेते हैं नेक्स्ट वीडियो में।